Video की शुरुआत में एक रिक्वेस्ट ये करूंगी कि मेरे 3 चैनल हैं, प्लीज़ तीनों चैनल को विजिट करें। Twins My World, Twins My World Care and Twins My World Baby Care. तो प्लीज़ तीनों चैनल को विजिट करें, अपना आशीर्वाद दें, वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा नंबर में सब्सक्राइब करें और वीडियोस अगर आपको अच्छी लगती हैं तो दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मैं उम्मीद यही करती हूँ। Thank you. जब आपका बेबी कंसीव नहीं होता है तो कपल्स वो हर कोशिशें करते हैं जिसकी वजह से बेबी कंसीव हो जाए, चाहे वो पूजा पाठ हो, मिन्नतें हो या जो भी चीज़ें कहिए। साइंस की भी अगर भाषा में कहिए तो बहुत सारे पोजीशन ट्राई करते हैं, ये खाना चाहिए, वो नहीं खाना चाहिए, सब कुछ ट्राई करते हैं, लेकिन फिर भी कंसीव नहीं हो रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप पहले ये देखिए कि आपने किस टाइमिंग को रिलेशन रखा है, क्योंकि कई बार बहुत सारे कपल होते हैं काफ़ी ज़्यादा बोझिल फील करते हैं, एक दूसरे के साथ उनको कॉम्पैटिबल नहीं हो पाते हैं। क्योंकि अगर अपनी मर्ज़ी से रिलेशन प्लान करने की बात हो तो ये बातें अलग होती हैं, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा प्रेशर में हैं सिर्फ इस वजह से कि बेबी कंसीव करना है, अगर मन भी नहीं होता है या फिर कामों की वजह से इतना ज़्यादा आप लोग थक जाते हैं और रिलेशन रखने की इच्छा नहीं होती है, तो ऐसे केस में एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने की ज़रूरत है। और ज़रूरी नहीं है कि इस टाइम से, जैसे कि मैंने अपने कई वीडियोज़ में भी कहा है कि 10वें दिन से लेके 20वां दिन आपके लिए हाईली फर्टाइल होता है, लेकिन सभी महिलाओं के लिए, सभी पुरुषों के लिए आप रेगुलरली रिलेशन में रहें ये पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि जो आजकल की दिनचर्या होती है, इतनी स्ट्रेसफुल लाइफ होती है जहाँ पर क्वालिटी टाइम स्पेंड करने का वक्त ही नहीं मिलता है, या फिर अगर वक्त भी मिलता है तो बहुत ज़्यादा उनके अंदर स्ट्रेस होता है कि बेबी जल्दी से जल्दी कंसीव हो जाए, और उसकी वजह से भी आपको अगर इंटरेस्ट नहीं आता है तो प्रॉपर तरीके से सर्वाइकल म्यूकस नहीं बनता है, और सर्वाइकल म्यूकस अगर प्रॉपर तरीके से नहीं बनेगा तो कई बार उनको दिक्कतें महसूस होती हैं। लेकिन सबसे पहले आप ये देखिए कि पूरे महीने में आपको रिलेशन प्लान करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि कुछ ऐसे फर्टाइल डेज होते हैं जिस टाइम पे अगर आप रिलेशन रखते हैं, और ख़ास करके जिन व्यक्तियों को, जिन महिलाओं को, पुरुषों को उनका ओव्यूलेशन डे पता चलेगा, जैसे जो कपल हैं, पति या पत्नी दोनों अगर ओव्यूलेशन डे को नोटिस कर रहे हैं और महीने में सिर्फ एक दिन भी अगर वो रिलेशन प्लान करते हैं तब भी उनकी प्रेगनेंसी रुक जाती है। तो इसलिए इस चीज़ को बहुत ज़्यादा बोझिल मत बनाइए, इतना ज़्यादा स्ट्रेसफुल मत होइए। आज मैं आपको बहुत ही सटीक चीज़ें बताने वाली हूँ जिससे कि आप एक प्रिडिक्शन लगा सकते हैं कि यही है वो सटीक टाइम जिस समय आपको रिलेशन में रहना चाहिए। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे स्वागत है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि पूरे महीने रिलेशन रखने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि कुछ ऐसे फर्टाइल डेज को आप ट्रैक करिए। नंबर 1 चीज़ जो कि बहुत बार जो बेसिक गलती होती है वो होती है अपने मेंस्ट्रुएशन को चेक नहीं करना। 3 से 4 साइकिल को आप मॉनिटर करिए, एक पैटर्न निकालिए जिससे कि आपको एक अंदाज़ा लगेगा कि इस टाइम पे आपका अंडा रिलीज़ हो सकता है। अंडा रिलीज़ होने के समय में भी बहुत सारे सिम्टम होते हैं जिसके ऊपर मैंने बहुत सारी बातें की हैं, जो कि मैं एंड स्क्रीन पे एक वीडियो की लिंक है वो लगा दूंगी, तो जिसे आप समझ पाइएगा।
लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके Bachedani का मुंह का खुलना, क्योंकि Bachedani का मुंह सिर्फ 3 दफ़ा खुलता है। पहले टाइम जब आपका मेंस्ट्रुएशन आता है, क्योंकि जो मेंस्ट्रुएशन ब्लड होती है उसका आउट होना ज़रूरी होता है, और Bachedani का नहीं मुंह खुलेगा तो ये जो कलेक्टेड जो यूट्रस में ब्लड है वो निकलेगा कैसे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपकी डिलीवरी के टाइम देखी जाती है कि Bachedani का मुंह ओपन होता है, ये इतना बड़ा होता है, करीब 10 सेंटीमीटर का होता है, तब जाके आपके बच्चे का सर आउट होता है, बच्चा आउट होता है और इस दुनिया में आता है। यानी कि डिलीवरी के टाइम पे भी ये बहुत ही बृहद रूप से खुलता है। लेकिन एक चीज़ जो कि हम लोग भूल जाते हैं वो होती है आपके ओवुलेशन के समय की बात। ओवुलेशन के समय में भी आपकी Bachedani का मुंह खुलता है। अब वो कैसे खुलता है, कितना खुलता है, इसकी कोई एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती है, लेकिन आपका 1 से 2 mm के साइज़ का ये Bachedani का मुंह खुलता है। वो इतना परफेक्ट होता है जिस समय अगर आप रिलेशन में रहते हैं तो जो मेल के सेल्स हैं उनको इतना टाइम और इतना स्पेस मिल जाता है ताकि वो फीमेल बॉडी के अंदर पहुंच के फैलोपियन ट्यूब में एग को फर्टिलाइज कर दें। तो बस आपको क्या करना है कि अपने Bachedani के मुंह खुलने का टाइमिंग को आपको देखना है। अगर वाइस वर्सा अगर बात की जाए तो जिस समय अंडा रिलीज होता है उस टाइम पे ही Bachedani का मुंह खुलता है। या तो आप इस तरह से भी बोल सकते हैं कि जिस टाइम पे Bachedani का मुंह खुलता है उस टाइम पे एग रिलीज होता है। आपको जैसे समझना है वैसे समझ लीजिए, लेकिन सबसे पहले अपने मेंस्ट्रुएशन साइकिल को नोटिस करिए। मेंस्ट्रुएशन साइकिल को नोटिस करने के बाद आपको एक डेट निकल के आएगी। अगर नॉर्मल साइकिल को कंसिडर करें तो 13 से 14वें दिन आपका अंडा रिलीज होता है। उस टाइम पे कुछ ऐसे सर्वाइकल म्यूकस होते हैं जिसका डिस्चार्ज होना ज़रूरी होता है, क्योंकि वो आपके हार्मोन के बढ़े हुए संकेतों को बताता है कि इस टाइम पे ब्रेन को सिग्नल जाती है कि अब अंडा रिलीज होना चाहिए। तो ये भी जब डिस्चार्ज निकलेगा तो वो आपके यूट्रस में कलेक्ट नहीं होगा बल्कि आउट हो जाएगा। तो आउट होने के लिए भी Bachedani का मुंह हल्का सा खुलता है और यही वो सही समय होता है जिस टाइम पे आप अगर रिलेशन में रहते हैं तो जो मेल के सेल्स होते हैं उनको इसी डिस्चार्ज के थ्रू एक पाथवे मिलता है, एक रास्ता मिल जाता है ताकि वो तैरते हुए अंदर यानी कि फीमेल बॉडी के अंदर पहुंचकर एग को फर्टिलाइज कर देते हैं। तो आपको बस Bachedani के मुंह के खुलने का इंतज़ार करना है या फिर ओव्यूलेशन का इंतज़ार करना है। जिस तरह से एग वाइट का जो डिस्चार्ज होता है उस तरह के डिस्चार्ज को आपको नोटिस करना है। अगर इस तरह के डिस्चार्ज आ रहे हैं that means कि आपके Bachedani का मुंह हल्का सा खुला है, जो कि आपके मेल के सेल को एंटर कराने के लिए काफ़ी है। तो जिस टाइम पे जैसे नॉर्मल साइकिल है आपकी 28 से 30 दिन की साइकिल है, तो 13वें से 14वें दिन इस टाइम पे आपको एक्टिव रहना है। और ये धीरे धीरे पहले से खुलना शुरू होता है और उसके बाद भी 1-2 दिन तक ये खुला रहता है। तो कोशिश करिए कि 13 या 14 डे पे जब आपका ओव्यूलेशन हो रहा है उसके 2 दिन पहले और 2 दिन बाद भी आप रिलेशन में रहिए।
ऑल्टरनेट डे में रहिएगा तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इससे मेल के सेल्स की गुणवत्ता भी अच्छी रहेगी और आपके ज़्यादा से ज़्यादा कंसीव होने के चांसेस बनेंगे। तो ऑल्टरनेट डे पे रिलेशन प्लान करिए। पूरे महीने स्ट्रेसफुल होने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इन 4 से 5 दिन। और अगर सेफर साइड की बात की जाए तो आप अगर कंफर्टेबल हैं तो थोड़ा इस ड्यूरेशन को बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं, अगर आपको बहुत ज़्यादा बोझिल होती है ये चीज़ें, तो आप सिर्फ कुछ दिनों में आप रिलेशन प्लान करें और उससे आपकी बेबी को कंसीव होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और मेरी बेस्ट विशेज़ भी आपके साथ हैं। बहुत सारा आशीर्वाद, बहुत सारा प्यार। आप सब जितनी भी कोशिशें कर रहे हैं आपकी कोशिशें सफल हो और इस बार बहुत सारे लोगों की गुड न्यूज़ आए। बस इसी उम्मीद के साथ ये वीडियो एंड करती हूँ। और मैं और भी लक्षण जो ओव्यूलेशन के होते हैं मैं यहाँ पर एंड स्क्रीन पर लगा दूँगी, जो कि देखना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching Twins My World.